साथियों नमस्कार, इन्फॉर्मेटिव क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम bstc अपवर्ड मूवमेंट रिजल्ट को लेकर के बात करेंगे और आपको ये भी बता दूं कि साथियों bstc अगर आप लोग कर रहे हैं और अपवर्ड मूवमेंट अगर आप करवाना चाहते हैं तो आज आपकी लास्ट डेट है वो अपवर्ड मूवमेंट की साथियों हो चुकी है। आज आप अपवर्ड मूवमेंट करवा सकते हैं, इसके बाद में है आपको अपवर्ड मूवमेंट करवाने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। जो भी विद्यार्थी अपवर्ड मूवमेंट करवाना चाहते हैं प्लीज़ आज अपवर्ड मूवमेंट करवा सकता है। आज रात्रि बारह बजे तक का आपका पास समय रहेगा अपवर्ड मूवमेंट के लिए अप्लाई करने के लिए। अब हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि आपका अपवर्ड मूवमेंट का जो रिजल्ट है साथियों, वो रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, कॉलेज आपकी चेंज होगी या फिर नहीं होगी, इसको लेकर के हंड्रेड परसेंट जानकारी आपको देने वाला हूँ। जिस प्रकार से आपको बताऊंगा उसी प्रकार से आपकी कॉलेज भी चेंज होगी और आप लोगों का अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट भी लगभग उसी समय पे आ जाएगा। तो देखिए आज आपकी अंतिम तिथि हो रही है यहाँ पर, है ना, तो तीस एक दो हज़ार बाईस को आपकी लास्ट डेट है। इसके बाद में कल अगर आपकी ये तिथि नहीं बढ़ाई जाती है तब आपको बता रहा हूँ, अगर डेट बढ़ा दी जाती है तब इसकी डेट अलग रहेगी। अगर डेट नहीं बढ़ाई जाती है तो आपके पास में एक, दो और तीन, इन तीन दिन का हो सकता है यहाँ पर दिन खाली आपका जा सकता है और उसके बाद में चार तारीख के आसपास हंड्रेड परसेंट रूप से आपको यहाँ पर आपका अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट देखने को मिल सकता है। अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट जब आएगा तो आपको पता कैसे चलेगा, उसका पता आपको हमारे यूट्यूब चैनल से चल जाएगा। जैसे ही आपका अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट आएगा सबसे पहले वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाला है। रही बात आपकी कॉलेज की, आपकी जो कॉलेज अगर आपको दूर मिली हुई है तो आपकी कॉलेज चेंज होगी या फिर नहीं होगी, इसके बारे में भी आपको बता देता हूँ। देखिए कॉलेज चेंज होने के यहाँ पर चांसेस होते हैं आपके चालीस से साठ प्रतिशत, चालीस साठ प्रतिशत होता है, यानी चालीस प्रतिशत स्टूडेंट्स की कॉलेज है वो चेंज हो जाती है और साठ परसेंट स्टूडेंट्स की कॉलेज है वो चेंज नहीं होती है। अब इसमें चेंज क्यों नहीं होती है ये भी आपको बता देता हूँ, क्योंकि आपने मान लीजिए अपवर्ड मूवमेंट करवाया और आपने जो जो कॉलेजें भरी है उन कॉलेजों में से किसी भी स्टूडेंट्स ने अपवर्ड मूवमेंट नहीं करवाया है, या फिर आपकी जो पाँच सात कॉलेजें नज़दीक वाली है उनमें से किसी स्टूडेंट्स ने अपवर्ड नहीं करवाया है तो उनमें सीटें यदि भरी हुई है तो आपको अपवर्ड मूवमेंट नहीं होगा। दूसरा कारण ये होता है कि मान लीजिए किसी कॉलेज जो आपने दस नंबर तक कॉलेजें लगा रखी है या बीस नंबर तक आपने कॉलेजें लगा रखी है तो उनमें से मान लीजिए पाँच सात पोस्टें खाली है और आपसे पहले पाँच सात स्टूडेंट्स ने अपवर्ड मूवमेंट के लिए अप्लाई किया है तो पहले प्राथमिकता उनको दी जाएगी और पहले प्राथमिकता इसमें उन्हीं को भी दी जाती है जिनके परसेंटेज ज़्यादा होते हैं, जिनके नंबर ज़्यादा होते हैं। अब चालीस परसेंट स्टूडेंट्स की अगर कॉलेज चेंज हो जाती है तो इसके बाद में की क्या प्रोसेस रहेगी, डॉक्यूमेंट्स दोबारा से अपलोड करने पड़ेंगे, फीस दोबारा से अपलोड करनी पड़ेगी, या फिर और कुछ क्या करना पड़ेगा ये भी आप सुन लीजिए। देखिए, जैसे ही आपकी कॉलेज चेंज हो जाती है तो इसके बाद में आपको तीन चार दिन का समय दिया जाएगा। डॉक्यूमेंट्स आपको दोबारा से अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है और दूसरी जो कॉलेज आपको मिलेगी उसमें आपको रिपोर्टिंग ज़रूर करनी पड़ेगी, यानी वहाँ से जाकर के आपको रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी और उसके बाद में साइट से अपनी जो है एडमिशन की स्लिप है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये सारी प्रक्रिया रहेगी। तो जैसे ही आपकी अलॉटमेंट लिस्ट जारी होगी तो सबसे पहले लेकर के आऊँगा आपकी लिस्ट और आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से अपने मोबाइल से अलॉटमेंट लिस्ट है जो दोबारा से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको कहां पर मिलेगा साइट पर, सारी जानकारी मोबाइल के माध्यम से बताने वाला हूं। तो आप लोग अभी चैनल से जुड़ जाएं, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप है, इनको भी आप ज्वाइन कर लें ताकि अगर कोई नोटिफिकेशन आया हुआ हो तो उसकी पीडीएफ भी आपको वहाँ से मिल जाए। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नए अपडेट्स के साथ में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।